हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। बात करेंगे नवोदय विद्यालय संगठन के करंट अफेयर्स की। वेरी फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ग्लोबल वार्मिंग, क्लाइमेट चेंज, ये हज़ार तरह की चीज़ें घट रही है, जिसके कारण आपको ठंड में भी ठंड नहीं लग रही है, गर्मी में और भी गर्मी लग रही है। तो देखिए, सबसे पहले जो रिपोर्ट आया है ना, ग्लोबल क्लाइमेट रिपोर्ट 2022 के लिए, provision state of global climate report 2022, इसे किसने जारी किया है? इसे जारी किया गया है वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो जिनेवा, स्विट्जरलैंड में। और डब्ल्यू एच ओ का भी मुख्यालय आपको जिनेवा, स्विट्जरलैंड में ही मिलेगा। जो फुल और फाइनल रिपोर्ट है वो अप्रैल 2023 में आएगी, तब तक आपको वेट करना होगा। हमें वेट करने की ज़रूरत नहीं है, हम लोगों को बस जितना जितनी ज़रूरत थी डब्ल्यू एम ओ की बारे में वो हम लोगों ने ले ली है। आगे बढ़ते हैं, very popular question, who among the following is consider as a political guru of Mahatma Gandhi? Mahatma Gandhi के पॉलिटिकल गुरु कौन थे? तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दादा भाई नौरोजी, गोपाल कृष्ण गोखले, लाला लाजपत राय या फिर बाल गंगाधर तिलक। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा गोपाल कृष्ण गोखले। जी हाँ, गोपाल कृष्ण गोखले जो है महात्मा गांधी के पॉलिटिकल गुरु थे। मोहम्मद अली जिन्ना से भी उन्होंने बहुत कुछ चीज़ सीखा है, लेकिन राइट आंसर आपका ऑप्शन टू के साथ ही आपको जाना था। आगे बढ़ते हैं और डब्ल्यू एम ओ के बारे में अगर आपको कुछ चाहिए होगा, कुछ और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो स्क्रीनशॉट आप यहाँ से ले सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, मथुरा वृंदावन कार्बन जो न्यूट्रल टारगेट है ना, यहाँ से आप देख सकते हो, बहुत ही बेहतरीन फोटो आपको यहाँ से दिख रही होगी। इट इज़ रिमार्केबल, बहुत ही बेहतरीन फोटो है यहाँ से मथुरा और वृंदावन कॉरिडोर के बारे में। तो गवर्नमेंट ऑफ उत्तर प्रदेश ने जो है अनाउंस कर दिया है, Mathura Vrindavan is aiming to become a net zero carbon emission, और ये दो हज़ार फोर्टी वन तक होगा। हम लोग जिंदा भी रह पाएंगे या नहीं I don't know, क्योंकि चीज़ें पल भर में बदल जाती है। तो इतने सालों के बाद ये बोल रहे हैं कि यहाँ पे कोई भी कार्बन एमिनेशन नहीं होगा। खैर ठीक है, थोड़ी सी ये डेट जो है 2030 तक रख लेते तो ज़्यादा अच्छा होता। खैर कोई बात नहीं, आगे बढ़ेंगे और क्वेश्चन ऑफ द डे पूछेंगे आपसे। Junagadh inscription is the first inscription of which of the following language? जो जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन था वो किस लैंग्वेज की सबसे पहले इंस्क्रिप्शन था? आपको नीचे कमेंट करके बताना है। प्राकृत, पाली या संस्कृत, या चारों ऑप्शन में से जो है वो राइट आंसर आपको नीचे कमेंट करके बता देना है। क्यू ओ डी लिख देना है आपको क्वेश्चन ऑफ द डे, उसके बाद आपका आंसर होना चाहिए। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। और ये जो नेट जीरो कार्बन एमिनेशन है ना, इसमें कार्बन, कार्बन की न्यूट्रलिटी पे जो है बात की जाती है। फिलहाल आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Which country has recently set the world record for running the longest passenger train? सबसे बड़ी पैसेंजर ट्रेन जहाँ पे यात्रियों को बैठाकर चलाने वाली ट्रेन को बोलते हैं पैसेंजर ट्रेन। तो सबसे बड़ी ट्रेन जो है किसने जो है अभी दौड़ा दी है? स्विट्जरलैंड ने, थाईलैंड ने, वियतनाम ने या फिर इंडोनेशिया ने? तो यहाँ से आप आंसर देख पाओगे।
स्विट्जरलैंड ने जो है सबसे लॉन्गेस्ट पैसेंजर ट्रेन चला दिया। यहाँ से फोटो देख लो आप, आप देख सकते हो ट्रेन यहाँ भी दिख रहा है आपको, यहाँ भी दिख रहा है, ट्रेन यहाँ भी दिख रहा है और पीछे तो एक और यहाँ से दिख ही रहा होगा। तो राइट आंसर स्विट्जरलैंड हो जाएगा, जहाँ पे 100 कोच जो है इसमें इंक्लूड किया गया था और ये जो है ट्रेन की लेंथ 2 किलोमीटर की थी। तो ये जो वन सेवेंटी फाइव एनिवर्सरी था स्विट्जरलैंड का, इसलिए उन्होंने जो है ये फेमस रेलवे सिस्टम को जो उन्होंने किया हुआ है, इसको उन्होंने जो है ट्रिब्यूट करने के लिए ये चीज़ें की गई थी। आगे देख लीजिए अगले क्वेश्चन की ओर। Operation Narcos has been run by whom? तो रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के द्वारा जो है नार्कोस जो मिशन है वो चलाया गया था। In which state India's first vertical lift railway bridge is being built? तो ये तमिलनाडु में बना हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। उससे पहले मैं बता दूं सबसे बेहतरीन अनाउंसमेंट, 99 में आप मेरे hand written notes plus previous question paper acquire कर सकते हो नवोदय विद्यालय के लिए। यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लो और insta ID your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर मेल कर सकते हो। If you are Instagram then do follow me at the rate I Mithun Singh. तो चलिए क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। Which country government has honoured Aruna Sairam Shriram या फिर साईराम जो भी है, अरुणा साईराम विद द, देखिए इनको अवार्ड मिला हुआ है। सबसे पहले देख लीजिए आप इनकी फ़ोटो ताकि आप चीज़ों को याद रख पाइए। और ये जो है कार्नेटिक सिंगर है, कंपोज़र हैं, कोलैबोरेटर हैं, ह्यूमनिस्टिक हैं, बहुत सारी जो हज़ार तरह की क्वालिटियाँ इनके अंदर है। और फ्रेंच गवर्नमेंट का जो सबसे बड़ा अवार्ड है ना, ये इनको दिया गया है। सेवरले डे, इसे कैसे पढ़ेंगे I don't know, but ये जो फ्रेंच की लैंग्वेज है उसके अकॉर्डिंग ली गई है। और ये इंडो फ्रेंच रिलेशनशिप के लिए जो है बहुत अच्छा रिलेशन है कि आप जो है इंडिया के फेमस पर्सनालिटीज़ को जो है सम्मानित कर रहे हो। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Which country's author Annie Ernaux won the 2022 Nobel prize for literature? तो देखिए ये फ्रांस से ही आती थी, आते थे आते थी, I don't know, आते थे ही होंगे, तो इनको जो है अवार्ड मिला हुआ है यहाँ पे। आगे बढ़ लेते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Samde Pablo who lives in which country has been awarded the 2022 Nobel prize in medicine? तो ये स्वीडन के थे जिनको मेडिसिन के क्षेत्र में जो है नोबेल प्राइज मिला हुआ है। Which state CM has launched e Uphaar portal and PM dashboard? E Uphaar और डैशबोर्ड जो है किस स्टेट के सीएम ने जो है लॉन्च किया है? झारखंड, हरियाणा, छत्तीसगढ़ या फिर राजस्थान। तो देखिए यहाँ से आपको दिख रहा होगा मनोहर लाल खट्टर की फोटो, यानी कि राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? हरियाणा। और ये उपहार पोर्टल और डैशबोर्ड इन्हीं के द्वारा लॉन्च किया गया है। Which has become the first state in country to launch Gati Shakti portal? ये पहले भी मैंने पढ़ा रखा है, Gujarat is the right answer. In which city of India has Pakistan participate in anti SCO terrorism exercise? तो ये मानेसर हरियाणा में है, जहाँ पे पाकिस्तान भी इसमें पार्टिसिपेट किया था। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। In which state rising sun water fest 2022 has been organised? ये जो है राइजिंग सन वाटर जो है फेस्ट कहाँ पे आयोजित किया गया था? मेघालय, आसाम, उड़ीसा या फिर गुजरात। देखिए इन चार में से जो राइट आंसर है यहाँ से आप देख पाओगे। ये जो सेरेमनी है ना, आपको यहाँ से दिख जाएगा, देख लीजिए मेघालय में ये जो है लॉन्च किया गया था। कहाँ पे? मेघालय में। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? मेघालय। अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे। Where is the seventh Indian art festival organised? Seventh art festival जो है ऑर्गेनाइज कहाँ कहाँ किया गया था? न्यू दिल्ली में। कहाँ किया गया था? न्यू दिल्ली में। आगे बढ़ते हैं। In which city, in which city social empowerment camp जो है ऑर्गेनाइज किया गया था सीनियर सिटीजन और दिव्यांगजनों के लिए? तो ये कहाँ किया गया था? नागपुर में। कहाँ किया गया था? नागपुर में। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, और, आप लोगों को बताना है which of the following river originated in Amarkantak hill in Madhya Pradesh. आपको नीचे कमेंट करके बताना है इसका राइट आंसर क्या होगा, नीचे कमेंट करके बता दीजिएगा। जाते जाते फिर से एक बार दोहरा दूँ, 99 में आप जो है hand written notes plus previous question paper acquire कर सकते हो। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उलट पलट कर आप इसे देख सकते हो। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.